स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। पिछले क्लास में हम लोगों ने क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को देखे थे और उसके रूट्स के नेचर को भी हम लोगों ने देखा था, जिसमें तीन कंडीशन आप लोग को बताए थे कि यदि d का वैल्यू 0 से बड़ा हो तो रूट्स रियल होगा, अनइक्वल होगा। दूसरा चीज़ हम लोगों ने देखा था, अगर d का वैल्यू 0 के इक्वल होगा तो उसका रूट्स रियल एवं इक्वल होगा। और तीसरा हम लोगों ने देखा था, अगर d का वैल्यू 0 से छोटा है तो उसका जो रूट्स है वो अनरियल हो जाता है, जिसको हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। आज हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के ग्राफ को देख लेते हैं। लेट कर लेते हैं, y जो है वो x square minus 5x plus 6 है। Y जो है x square minus 5x plus 6 है, x square minus 5x plus 6 है। इसका हम चाहते हैं ग्राफ ड्रॉ करें, ठीक है। सबसे पहले क्या करते हैं, हमें एक वैल्यू चार्ट बनाना पड़ेगा। वैल्यू चार्ट बनाने के लिए हमें इसमें x का वैल्यू डाल करके y का वैल्यू निकालना पड़ेगा। ये x है तो ये y है। पहले कुछ पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं, जैसे कि अगर x का वैल्यू लेते हैं 0 तो y क्या हो जाएगा, 0 0 प्लस 6, यानी कि ये 6 हो जाएगा। x का वैल्यू 1 लेते हैं तो y का वैल्यू हो जाएगा 1 का स्क्वायर 1 माइनस 5 प्लस 6, तो ये 7 माइनस 5 कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। x का वैल्यू 2 लेते हैं तो y का वैल्यू कितना हो जाएगा, 4, 2 का स्क्वायर 4, यहाँ पे हो जाएगा 10 और बगल में होगा 6, तो 6 प्लस 4 10 माइनस 10 कितना हुआ, 0। x का वैल्यू 3 लेते हैं तो y का वैल्यू कितना, 3 का स्क्वायर 3 यहाँ पर देंगे, बगल में 6 है तो 9 और 6 कितना, 15 माइनस 15 कितना होगा, 0। x का वैल्यू 4 लेते हैं, कितना होगा, y का वैल्यू 4 का स्क्वायर 16, 4 यहाँ पर देंगे तो 20, बगल में 6 है तो 16 और 6 22 में से 20 निकल जाएगा तो 2 बचेगा। x का वैल्यू 5 लेते हैं तो 5 यहाँ पे डालेंगे कितना होगा,
0 6 हो जाएगा टोटल।
यहाँ डालेंगे कितना होगा, और बगल में 6 है तो कितना हो गया, 6 हो गया। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से कुछ हमने वैल्यू लिया है पॉजिटिव में। अगर x negative में भी हम लेके जाएं, जैसे x का वैल्यू -1 है तो y का वैल्यू कितना, x का वैल्यू -1 अगर यहाँ देंगे तो -1 का स्क्वायर होगा, यहाँ -1 देंगे इस माइनस को प्लस करेगा, और बगल में 6 है ही तो -1 का स्क्वायर 1 ना होगा, यानी ये 12 हो जाएगा। तो वैल्यू बहुत बड़ा आपको निकलेगा नेगेटिव में। तो इसी इतना के ही आधार पे अगर हम लोग इसका ग्राफ ड्रॉ करें, इसके वैल्यू चार्ट को अगर दर्शाना हो तो यहाँ दर्शा सकते हैं कि x का वैल्यू 0 तो y का वैल्यू 6, x का वैल्यू 1 तो y का वैल्यू 2, x का वैल्यू 2 तो y का वैल्यू 0, x का वैल्यू 3 y का वैल्यू 0, x का वैल्यू 4 y का वैल्यू 2, x का वैल्यू 5 y का वैल्यू 6, x का वैल्यू -1 y का वैल्यू 12। इस तरीका से वैल्यू चार्ट हम लोगों ने सजा लिया है। अब अगर इसका ग्राफ हम ड्रॉ करते हैं तो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए हमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस चाहिए। ये मान लेते हैं एक्स एक्सिस है तो ये वाई एक्सिस है, ये आपको 0 होगा, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये -1, ये -2 होगा। इधर ये 1 2 3 4 5 6 से लेकर ऊपर और नीचे -1 -2 करके जाएगा। x का वैल्यू 0 तो y का वैल्यू 6, x का वैल्यू 0 तो y का वैल्यू 6, मतलब ये पॉइंट हुआ नहीं हुआ। x का वैल्यू 1 तो y का वैल्यू 2, x का वैल्यू 1 तो y का वैल्यू 2, ये वैल्यू हुआ। x का वैल्यू 2 तो 0, 2 पे वैल्यू कितना होगा 0, 3 पे वैल्यू कितना 0, 4 पे वैल्यू कितना 2 हो गया, मतलब ये वैल्यू रिपीट किया यहाँ पे। 5 पे वैल्यू 6 हो जाएगा, ये वैल्यू फिर रिपीट कर जाएगा यहाँ पे।
-1 का वैल्यू आपको 12 हो जाएगा, बहुत आगे चल जाएगा। इसका शेप कैसा होता है सो देखिए, वो इधर से आएगा शेप ऐसे करके, और इस 2 से क्रॉस करते हुए थोड़ा नीचे जाएगा, और फिर इसको इससे मिलाते हुए जो है ऐसे करके ये निकलेगा, ऐसे करके, समझ रहे हैं। तो ये जो शेप होता है इसको बोलते हैं पैराबोलिक शेप। क्या बोलते हैं? ये पैराबोलिक शेप होता है, इसको परवलय बोलते हैं। परवलय के आकार का ये शेप होता है। तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में खुला आपको हमेशा, और इसका जो फ्लो होगा एकदम स्मूथली फ्लो करेगा ये इसका ग्राफ। मान लीजिए y जो है वो ax² plus bx plus c है, ax² plus bx plus c है। ये मान लीजिए क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल करके हम लिए हैं, y is equal to ax² plus bx plus c। Y means क्या? Fx ना, y means fx। पहला केस लेते हैं, मान लीजिए a positive है, तो a जब पॉजिटिव होता है तो इसका ग्राफ ऊपर की तरफ खुलेगा। एक चीज़ आपको और बता दें, इसका मतलब ये कैलकुलस का यूज़ थोड़ा सा हम कर रहे हैं कि हम चाह रहे हैं इसका मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू निकालें, तो उसके लिए क्या करते हैं, इसका डीसी निकालते हैं। अगर इसको डिफरेंशिएट हम करें, differentiate with respect to x, तो y का डीसी होगा dy by dx, तो ये a into x square का डीसी होता है 2x, x square का डीसी 2x होगा, मतलब n x to the power n minus 1। ये b into x का डीसी होगा 1, और c constant ना है, कांस्टेंट का डीसी होता है 0, यानी 2ax plus b हो जाएगा। रूल है ये कि x का वैल्यू मतलब y का वैल्यू अगर x to the power n हो तो उसका डीसी निकालने का ये फॉर्मूला होता है n x to the power n minus 1, ये फॉर्मूला होता है। इसके आधार पर ही हम कोई काम किए हैं। जैसे कि हमने पहला काम किसका किया, एक्स स्क्वायर का किया है, तो जब इसका डीसी हम निकालेंगे dy by dx, तो फॉर्मूला लगाइए इसमें 2 इंटू एक्स पे पावर 2 माइनस 1, तो 2 माइनस 1 कितना 1, तो हो जाएगा 2x। तो एक्स स्क्वायर का डीसी 2x लिखे हैं इधर। दूसरा क्या किए हैं कि y अगर x है तो x का पावर कितना 1, तो इसका डीसी निकालेंगे कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा n x to the power n 1, तो 1 माइनस 1 कितना, 0, और किसी का पावर अगर 0 हो जाए तो वैल्यू 1 हो जाएगा। इसीलिए हमने यहाँ पे x का dc 1 use किया है। और कांस्टेंट जो है उसका dc आपको 0 होता है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए c लिखा हुआ है तो c के साथ गुना आप लिख सकते हैं 1, लिख सकते हैं कि नहीं? यानी आप इसको लिख सकते हैं c into x पे पावर 0 लिख सकते हैं। किसी पर भी पावर अगर 0 होगा तो वैल्यू कितना, 1 होगा। तो जब इसका dc हम निकालेंगे dy by dx, तो ये हो जाएगा xn का फॉर्मूला, ये n x to the power n minus 1 हो जाएगा। तो ये जो 0 यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में आ गया वो सबको क्या कर देगा, 0 कर देगा। तो आपको ये ध्यान रखना है किसी भी कांस्टेंट का जो dc है वो 0 होता है। y अगर कांस्टेंट हो, कांस्टेंट मीन्स y अगर अचर हो, तो उसका जो dc होता है वो क्या होता है, 0 होता है। ये ध्यान रखना है, साइड में इसको भी नोट कर लेना है। ये फॉर्मूला एक, ये फॉर्मूला हुआ, एक फॉर्मूला ये हुआ, और ये derivation हुआ, समझ रहे हैं ना। तो इसी का यूज करते हैं इसमें कि dy by dx अगर निकाले हैं तो x² का dc 2x, x का dc 1, constant का dc 0। तो ये dy by dx कितना निकल गया, 2ax plus b। ये थोड़ा सा आगे का सी बता रहे हैं, कैलकुलस का चीज़ है, तो सब कुछ निकालना चाह रहे हैं, इसको याद रखिएगा। फिर इस पर डिटेल से हम आएंगे जब एक बार कैलकुलस बताएंगे तब। तो होता क्या है, जैसे हम लोगों ने ग्राफ ड्रॉ किया था, अभी ग्राफ ड्रॉ किए थे ना इस तरीका से ऐसे करके, तो ये नीचे कहाँ तक जा सकता है ये चीज़ हम पता करना चाह रहे हैं, समझ रहे हैं? हाँ, डिफ्रेंसिएशन से। तो करते क्या है, y के मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू के लिए ये dy by dx जो है इसको 0 होना पड़ता है। तो जब 2ax plus B को हम 0 करेंगे तो यहाँ से 2ax का वैल्यू कितना होगा, माइनस बी, तो x का वैल्यू कितना, माइनस बी बाई 2a। तो ये x का वैल्यू निकला माइनस बी बाई 2a, मतलब माइनस बी बाई 2a पर जो है ग्राफ सबसे नीचे होगा, क्योंकि x² का जो कॉफिशियंट है a, ये a हम 0 से बड़ा करके ले रहे हैं। तो जब a 0 से बड़ा करके ले रहे हैं तो हमेशा y यहाँ पे मिनिमम होगा, समझ रहे हैं ना। तो y minimum कहाँ पे होगा, x का ये वैल्यू उसमें डाल देंगे तो x के इस वैल्यू को डालने से जो वैल्यू आएगा वही होगा y minimum. लिखेंगे सिंस a 0 से बड़ा है इसीलिए x के इस मान के लिए y जो है वो मिनिमम होगा।
और y का मिनिमम वैल्यू अगर निकालना चाहते हैं तो लिखेंगे therefore y minimum is equal to, वो जो वैल्यू है ना वो x का ये वैल्यू इसमें डालना पड़ेगा सब जगह पे। यहाँ डालिए a into x का वैल्यू कितना, माइनस b by 2a का whole square plus b into minus b by 2a, और बगल में तो आपको c है ही। अगर इसको आप सॉल्व करते हैं a into b square by कितना होगा, 4a square, यहाँ हो जाएगा minus b square by 2a और बगल में c है तो ये कैंसिल आउट नहीं होगा, b square by 4a minus b square by 2a और बगल में क्या है, नीचे में नहीं कुछ तो क्या है, 1 है। एलसीएम कितना होगा सो बताइए तो, 4a, तो यहाँ पर होगा b square, 4a से डिवाइड करेंगे तो 1 ना होगा, 2a से डिवाइड करेंगे कितना, तो माइनस 2b square, और यहाँ डिवाइड करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 4ac, ये घटेगा तो minus b square plus 4ac, और नीचे में क्या है, 4a है, तो ऊपर से माइनस अगर कॉमन लें तो b square minus 4ac बचेगा, और नीचे में क्या है, ये b square minus 4ac क्या होता है, d का वैल्यू होता है, तो माइनस d by 4a हो गया।
डी का वैल्यू है।
यानी कि y का जो मिनिमम वैल्यू है ये आपको माइनस d by 4a हो गया, कि किसके लिए, x के उस वैल्यू के लिए जो कि हमने यहाँ पर लिखा है। अब आपको याद क्या रखना है कि अगर हम लोग ग्राफ की बात करते हैं, ग्राफ की अगर हम लोग बात करते हैं कि मान लीजिए कोई ग्राफ ऐसा है इस तरीका से, तो ये ग्राफ का शेप तब होगा जबकि a 0 से बड़ा होगा। अगर a 0 से बड़ा है तो ग्राफ अपवर्ड जाएगा, किधर जाएगा, ग्राफ अपवर्ड जाएगा, ऊपर की तरफ खुलेगा। ये जो पॉइंट है जहां पर कि ये सबसे नीचे गया, इस पूरे ग्राफ का सबसे मिनिमम वैल्यू कितना है, ये इस जगह पर ग्राफ सबसे नीचे है, इससे नीचे ग्राफ कहीं है नहीं है। तो ये जो सबसे नीचे का जो बॉटम का पॉइंट है ये कहाँ पे है, तो यहाँ से यहाँ तक अगर देखेंगे तो ये x coordinate आपका है माइनस b by 2a, ये माइनस b by 2a हुआ यहाँ से यहाँ तक। और ये नीचे कहाँ तक गया होगा, नीचे अगर देखें कि नीचे कहाँ तक गया है ये, ये वैल्यू, तो ये हो गया आपका y coordinate. तो ये y coordinate कितना आ जाएगा, तो माइनस d by 4a। तो माइनस d by 4a जो है वो आपको ये नीचे का पॉइंट मिला। इसका मतलब हो गया इसका कोऑर्डिनेट अगर हम बोलें तो इसका कोऑर्डिनेट बोलेंगे minus b by 2a minus d by 4a। तो ये वैल्यू आपको याद रखना पड़ेगा कि क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का जो मिनिमम वैल्यू होता है वो माइनस b by 2a पर होता है और कितना होता है तो माइनस d by 4a होता है। इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका कोऑर्डिनेट क्या है। Y is equal to a x square plus b x plus c है। इसका अगर हम लोग ग्राफ देखें तो पहला केस का ग्राफ जो है वो इस तरीका से होगा। इसमें आपको याद रखना है a 0 से बड़ा होगा। क्या होगा? a 0 से बड़ा होगा और d जो है वो 0 से बड़ा होगा। अगर a 0 से बड़ा हो और d 0 से बड़ा हो तो ये ग्राफ को कहाँ कट करेगा? दो बिंदु पर टच करेगा, दो बिंदु पर इंटरसेक्ट करेगा। एक को अल्फा बोलते हैं तो एक को बीटा बोलते हैं। और ये वैल्यू क्या है आपको याद ही है, क्या बताएं,
Minus b by 2a
minus b by 2a minus d by 4a, इसका ये कोऑर्डिनेट हो जाएगा।
minus b by 4a.
ये आपका एक्स एक्सिस है तो ये वाई एक्सिस है। दूसरा केस देखिए कि मान लीजिए कि a 0 से बड़ा है और d जो है वो 0 के बराबर हो जाए, तो इस कंडीशन का शेप कैसा होगा? तो ये ग्राफ अपवर्ड जाएगा,
एक बार टच करेगा।
लेकिन ये एक्स एक्सिस को एक बिंदु पर केवल टच करेगा और जहां टच करेगा वहीं अल्फा और बीटा हो जाएगा। ये एक्स तो ये वाई एक्सिस हो जाएगा, समझ रहे हैं ना? ये ऊपर की तरफ खुल रहा है। तीसरा अगर देखें कि मान लीजिए a 0 से बड़ा है और d 0 से छोटा हो गया, d negative हो गया, a positive हो गया लेकिन d negative हो गया, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि ये x axis को टच भी नहीं करेगा, न ही इंटरसेक्ट करेगा, ये ऊपर ही ऊपर जो है आपको निकल जाएगा। तो ये हो गया आपको थर्ड केस। और सिर्फ ये तीन केस आपको इसके अपोजिट वाले में भी चलता है कि यदि a less than 0 हो और d greater than 0 हो,
नीचे टच करेगा।
A का मान निगेटिव हो और d का मान पॉजिटिव हो, तो जैसे ही a negative हुआ तो इसका ग्राफ जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में खुलेगा। इसका ग्राफ इस तरीका से डाउनवर्ड डायरेक्शन में खुलेगा। ये आपका y axis है और ये x axis है, तो ये एक अल्फा हो गया तो एक ये बीटा हो जाएगा। ये वैल्यू तो आप समझ ही रहे हैं, वैल्यू वही होगा, केवल a का वैल्यू नेगेटिव जाएगा। इस वैल्यू का वैल्यू वही रखना है, -b by 2a minus d by 4a। A का नेचर जैसा होगा उस पर ये कोऑर्डिनेट आपका बदल जाएगा। पांचवा अगर देखें, यदि a negative हो और d क्या हो, जीरो के इक्वल हो, तो इसका शेप जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में खुलेगा, लेकिन ये कर्व को क्या करेगा, एक बिंदु पर टच करेगा केवल, और जहां टच करेगा वहीं पर अल्फा और बीटा का वैल्यू होगा। समझ में आ रहा है? और ये लास्ट है आपका कि अगर a negative हो एंड d भी क्या हो, नेगेटिव हो, तो ये दोनों अगर है नेगेटिव तो ये डाउनवर्ड भी खुलेगा और ये एक्स एक्सिस को नो ही इंटरसेक्ट करेगा नो ही टच करेगा। ये छह केस में से जो दो केस है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो दो केस इंपॉर्टेंट क्या है, एक केस ये इंपॉर्टेंट है, आपका यह ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर है, तो एक्स एक्सिस के ऊपर होने का मतलब हो गया कि वाई पॉजिटिव है, क्योंकि वाई ऊपर ना है ये, तो इसका वाई कोऑर्डिनेट आपको ऑलवेज पॉजिटिव होगा। इसका मतलब हो गया कि इस कंडीशन का चूंकि आपको बताएं कि y जो ग्राफ खींचे हैं वो y equal to a x square plus b x plus c माने हैं, तो इस कंडीशन में ये जो y का आउटपुट होगा कभी नेगेटिव नहीं होगा, तो y always positive होगा इस कंडीशन में। अगर आपको कोई इक्वेशंस दिया हुआ है और कोई अननोन टर्म्स छोड़ देगा और कहेगा कि वैल्यू ज्ञात करें जिसके लिए y minimum हो या y maximum हो, तो आपको इसी दोनों कंडीशन को देखना पड़ेगा कि a 0 से बड़ा हो, d 0 से छोटा होगा तो y positive होगा हमेशा, ऑलवेज। और ये छठा कंडीशन जो है, अगर x axis से नीचे ग्राफ है, इसका मतलब हो गया कि y negative है, क्योंकि y नीचे क्या होता है, निगेटिव ना होता है, तो इसका जो आउटपुट होगा यहाँ से क्या होता है, ax square plus b x plus c होता है। इसी का ना ग्राफ हमने ड्रॉ किया है इस तरीका से।
तो अगर इसका आउटपुट देखिएगा y का वैल्यू, तो ये y कभी पॉजिटिव नहीं देगा, y हमेशा नेगेटिव देगा। तो y हमेशा नेगेटिव देगा, उसके लिए कंडीशन क्या याद रखना पड़ेगा कि a negative हो और d negative हो। इसको स्पेशली आपको हम लिख दे रहे हैं। पहला पॉइंट कि y is equal to ax square plus bx plus c must be positive if, पहला नंबर a 0 से बड़ा हो, दूसरा d जो है वो 0 से छोटा हो, a 0 से बड़ा हो और d 0 से छोटा हो। अगर d negative है और a positive है तभी जो है आपका ये वैल्यू पॉजिटिव देगा। समझ रहे कि नहीं? ग्राफ में आपको बता दिए हैं। क्वेश्चन किस तरह से रहता है, अगर क्वेश्चन देखें एक इसका कि y मान लीजिए k x square plus 3x plus 4 है, k x square plus 3x plus 4 है, दिया हुआ है। बोल रहा है find the value of k for which y must be positive. Y positive हो उसके लिए इस k का वैल्यू क्या होगा? बात पकड़ मारा है। Y positive हो उसके लिए k का नेचर कैसा होगा सो बताइए हमें। अब क्या करना है, लिखेंगे we know that y must be positive if and only if, पहला नंबर क्या, a 0 से बड़ा हो, a 0 से, यानी कि इसका जो कोएफिशिएंट है k, वो k 0 से बड़ा होना चाहिए। दूसरा d must be negative, d means b square minus 4ac, b square minus 4 into k into 4 less than 0, यानी कि 9 minus 16 k less than 0, 9 less than 16 k।
के निकालेंगे, डिवाइड कर लेंगे, के ग्रेटर देन मतलब इसी को आप लिख सकते हैं 9 लेस देन 16 के को 16 के ग्रेटर देन 9 लिख सकते हैं ना।
K greater than
आपको कहीं लिखा हुआ है 3 ग्रेटर देन 2, तो इसको आप पलट के लिख सकते हैं 2 लेस देन 3 लिख सकते हैं कि नहीं। तो 9 लेस देन 16 के, तो इसको आप पलट दिए तो 16 के ग्रेटर देन 9, तो ये हो जाएगा के ग्रेटर देन हो जाएगा 9 अपॉन 16। तो अगर के का ऐसा कंडीशन हो जाए तो आपका जो डी है वो निगेटिव हो जाएगा। अब है कि के का नेचर ये और के का नेचर ये, दोनों मिला, तो इस दोनों में कॉमन खोजना पड़ेगा। ये बोल रहा है 0 से बड़ा और ये बोल रहा है 9/16 से बड़ा।
K belongs to 9 by 16.
तो अगर आप नंबर लाइन पर देखें तो पहले 0 होगा तब ना 9/16 होगा। तो वो ऊपर वाला कह रहा है कि 0 से बड़ा होना चाहिए, 0 को छोड़कर 0 से बड़ा ऊपर वाला बोल रहा है, और ये कह रहा नहीं 9/16 को छोड़कर 9/16 से बड़ा। तो दोनों का कॉमन वैल्यू कौन हुआ, ये 9/16 से बड़ा, दोनों का कॉमन हो गया। 9/16 से बड़ा में दोनों कंडीशन आ जाएगा, नीचे वाला भी और ऊपर वाला भी। तो लिखेंगे from first and second k जो है ग्रेटर देन हो जाएगा 9/16। इसी दूसरा पॉइंट अगर देखें नोट का, तो ये पॉइंट है कि y अगर ax² plus bx plus c है, ये मस्ट भी नेगेटिव होगा इफ पहला नंबर a क्या हो, 0 से छोटा हो, पहला कंडीशन। और दूसरा कंडीशन क्या होगा, d जो है वो भी 0 से छोटा होना चाहिए। A भी नेगेटिव हो और d भी नेगेटिव हो तभी आपका जो y है वो नेगेटिव होगा। इस पर भी आपको क्वेश्चन अगर रहेगा तो बनाने का तरीका बिल्कुल पीछे का ही। एक दो क्वेश्चन आपको लिख दे रहे हैं, आपका काम है आज इसको बनाना।
Must be positive.
Quadratic equations में आज हम लोगों ने ग्राफ्स के नेचर को देखा और उसी ग्राफ्स के नेचर पर जो इसका वैल्यू होता है, पॉजिटिव कब होता है, नेगेटिव कब होता है, उस वैल्यू को हमने देखा। उसी पर आधारित आप लोगों को ये तीन क्वेश्चंस दे दिए प्रैक्टिस के लिए, और आप लोगों का जो अपना बुक होगा रेफरेंस बुक, उसमें भी जाकर के आप इस तरह के क्वेश्चंस को खोज करके बना सकते हैं। हमें आशा है कि आप लोग मेहनत से पढ़ते होंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक।